नमस्कार दोस्तों, current affairs से जुड़े हुए आज के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन है गोल्डन बटरफ्लाई चाय के बारे में। तो पूछा है कि यह किस राज्य की है, तो इसका आंसर हो गया ए, असम। डिटेल में देखेंगे तो गुवाहाटी टी ऑक्शन सेंटर में जो चाय की बोली लगी थी, चाय की बोली लगती है वहाँ पे, तो वहाँ गोल्डन बटरफ्लाई चाय है, इसके एक किलोग्राम ने रिकॉर्ड तोड़ते हुए पचहत्तर हज़ार रुपये में बिकी एक किलोग्राम चाय। तो इसलिए ये न्यूज़ में थी, बार बार न्यूज़पेपर्स में आ रही थी, तो हमने इसको डिस्कस कर लिया। चाय को उसके स्वाद, सुगंध और रंग के लिए आंका जाता है, ये तो क्राइटेरिया है चाय को आंकने के। और ये गोल्डन बटरफ्लाई चाय है, यह मधुर और मीठे कारमेली स्वाद के लिए के लिए जानी जाती है। कारमेली का मतलब एक क्रीमीनेस टाइप का, क्रीमी क्रीमीनेस टाइप का इसका स्वाद है, तो इसके लिए ये बड़ी फेमस है। और गोल्डन बटरफ्लाई चाय की एक विशेषता और क्या है कि बाकी चाय होती है वो तो बनाई जाती है चाय की पत्तियों से, और यह चाय किससे बनाई जाती है? चाय की कलियों से। चाय की कलियों को, कच्ची कलियों को तोड़ लेते हैं, सुखा लेते हैं और उससे बनती है। तो ये इसकी एक खास विशेषता है। देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है तिरूर के पान, सुपारी के पत्ते, tirur betal leaf, अंग्रेजी नाम याद कर लेना, के संबंध में कौन से कथन सत्य है, मतलब सही कथन पूछे हैं। तो यह भारत के केरल राज्य में उगाई जाती है, जिसका प्रयोग पान मसाला बनाने के लिए किया जाता है। तो एकदम सही स्टेटमेंट है। इसके औषधीय, औद्योगिक और सांस्कृतिक उपयोग है, तो यह स्टेटमेंट भी सही है। इसमें सांस एवं पाचन संबंधी विकारों के समाधान का औषधीय गुण है, तो यह स्टेटमेंट भी सही है। तो आंसर इसका हो गया डी। अभी हाल ही हाल ही में क्या हुआ है, सरकार ने बहुत से प्रोडक्ट्स को जीआई टैग दिया है, तो उसमें ये tirur betal leaves है, इनको भी जीआई टैग दिया गया है। तो जो भारत सरकार की पीआईबी है उसके अंदर ऐसी खूब सारी न्यूज़ें छुपी है टी जिनको जीआई टैग्स दिए गए हैं, तो ये भी उसके अंदर था, तो इसलिए हमने इसका क्वेश्चन की फॉर्म में डिस्कस कर लिया। क्या है, केरल की तिरूर सुपारी अपने हल्के उत्तेजक प्रकृति और औषधीय गुणों के लिए जानी जाती है। और नॉर्मली इसका प्रयोग किसके लिए करते हैं? पान मसाला बनाने के लिए। इसमें तीनों प्रकार के गुण हैं, कौन कौन से? औषधीय, औद्योगिक और सांस्कृतिक, इसके उपयोग संभव है। सांस और पाचन संबंधी विकारों के समाधान का एक औषधीय गुण भी है इसके अंदर, तो ये भी। नेक्स्ट क्वेश्चन है jabro. ये जैबरो है या jabro है, दोनों में से कुछ एक है। नामक नृत्य भारत के किस क्षेत्र का परंपरागत नृत्य है, ये पूछा है। तो जैसलमेर तो बिल्कुल नहीं है, लद्दाख आंसर है इसका। दिबांग वैली और कच्छ का रण ये आंसर इसके अंदर नहीं है, आंसर है इसका लद्दाख। देख लेते हैं, अभी आदि महोत्सव 2019 में हुआ था वैसे तो 2020 के लिए भी current affairs इंपॉर्टेंट है 2019 वाला। तो आदि महोत्सव ये हुआ था, कहाँ पे हुआ था? पोलो ग्राउंड लेह लद्दाख में। वैसे पोलो ग्राउंड तो याद करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन लेह लेह में हुआ था ये पता होना चाहिए। अच्छा, जो आदि महोत्सव है वो कौन करवाता है? जनजातीय मामलों का मंत्रालय, भारत सरकार और ट्राईफेड यानी जनजातीय सहकारी विपणन विकास महासंघ, ये तीनों मिलकर के इस महोत्सव को करवाते हैं। तो इस महोत्सव में लद्दाखी लोक नृत्यों की प्रस्तुति हुई थी। कौन कौन से? एक तो जबरो और दूसरा स्पावो। तो jabro dance में क्या है? ये पूरी लद्दाख का है और एक परंपरागत डांस ही है। और spavo नृत्य में क्या है? यह एक वीर गीत है। देखो, एक वीर गीत है और नृत्य भी इससे जुड़ा हुआ है, दोनों चीज़ें हैं स्पावो में। इसके बारे में लिखा हुआ है एक वीर गीत है और हिमालय क्षेत्र के एक महान नायक के साथ जुड़ा हुआ है। तो क्वेश्चन पूछ सकती है यूपीएससी, जो रिमोट एरियाज में जो सांस्कृतिक कार्यक्रम होते हैं उन पे फोकस करती है, तो jabro और स्पावो पे फोकस कर लेना, याद कर लेना। स्टेट पीसीएस में भी ऐसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। अगला क्वेश्चन है m-Sand यानी manufactured sand के बारे में है। पूछा है कौन से कथन सत्य है? तो यह रेत के लिए नदी तल में किए जाने वाली खुदाई को बचाने का एक प्रयास है, तो यह स्टेटमेंट सही है। इसमें ग्रेनाइट से बनी रेत को कंक्रीट निर्माण में उपयोग किया जाएगा, तो यही स्टेटमेंट, यह भी स्टेटमेंट सही है। तो आंसर हो गया इसका सी। क्या है दोस्तों कि हम जानते हैं रेत के लिए नदी तल का कर्षण किया जाता है, मतलब नदी तल के, नदी तल को बहुत ज़्यादा खोदा जाता है, तो उससे क्या होगा, भौम जल प्रदूषण है, यानी भूमिगत जो जल है उसमें प्रदूषण बढ़ जाता है। तो सरकारें कोशिश भी करती है कि जो रेत माफिया वगैरह है उनको रोके। तो अब ये एक तकनीकी आई है जिसमें ग्रेनाइट के पत्थर होते हैं उनको पीस करके रेत के रूप में ले आएंगे और फिर इसको जो हम नदी तल की जो रेत यूज करते हैं उसकी जगह निर्माण कार्यों के अंदर यूज किया जाएगा। तो एक तरह से यह है नदी तल के, नदी तल को बचाएगा। तो ये इसके बारे में कह सकते हैं कि थोड़ी प्रगतिशील तकनीकी है और इसमें ग्रेनाइट पत्थरों का यूज किया जाता है, ये भी थोड़ा याद कर लेना। आगे देखें इसके बारे में तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगले वो तो ख़त्म हो गया, इतना ही था। नेक्स्ट क्वेश्चन है nishitha के बारे में। दोस्तों ये nishitha नहीं है वैसे, ये निष्ठा है। जब मैं क्वेश्चन बना रहा था तो मैं इंग्लिश वाले ही पढ़ के बना रहा था, क्योंकि मेरे पास नोट्स बने हुए वो इंग्लिश में ही है। तो जब मुझे इस, मैंने इसको पढ़ा अंग्रेजी वाले को तो मुझे nishitha लगा, पर जब कुछ हिंदी ट्रांसलेशन वाली वेबसाइट्स देखी तो पता चला कि ये nishitha नहीं निष्ठा है। तो निष्ठा इनिशिएटिव के संबंध में निम्नलिखित में से कौन से कथन असत्य है? गलत कथन पूछा है, कौन सा एक विकल्प असत्य है? तो यह एक अध्यापकों की ट्रेनिंग प्रोग्राम है, तो ये स्टेटमेंट सही है। यह कौशल एवं उद्यमिता मंत्रालय द्वारा शुरू किया गया था। देखो दोस्तों, कौशल और उद्यमिता मंत्रालय तो कोई कौशल से संबंधित कोई भी प्रोग्राम होता है उनसे संबंधित होता है। अगर अध्यापकों से और विद्यार्थियों से संबंधित कोई प्रोग्राम हो तो वो हमेशा एमएचआरडी से संबंधित होता है। एमएचआरडी मतलब मानव संसाधन विकास मंत्रालय के संबंधित। तो ये स्टेटमेंट गलत हो जाता है। तो आंसर वैसे यही हो जाएगा, क्यों? क्यों गलत कथन पूछा है तो ये आंसर हो जाएगा। इसमें मुख्य प्रयास स्कूली शिक्षा की गुणवत्ता में सुधार करना है, तो ये भी सही है। देख लेते हैं इसके बारे में। Nishtha, national initiative for school heads and teachers holistic advancement, इसका फुल फॉर्म है अंग्रेजी में, हिंदी में है स्कूल प्रमुखों और शिक्षकों की समग्र उन्नति के लिए राष्ट्रीय पहल। क्या है इसमें? शिक्षकों का प्रशिक्षण कार्यक्रम है। किसने शुरू किया है? केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्रालय मतलब एमएचआरडी। प्राथमिक स्तर पर शिक्षा को सशक्त बनाने के लिए एक राष्ट्रीय मिशन के तौर पर काम कर रहा है ये। और क्या डिटेल्स है इसके बारे में? ये कुछ है डिटेल्स है जो हम मेंस के अंदर आंसर लिखते हुए यूज कर सकते हैं। प्रीलिम्स में तो इस डिटेल से क्वेश्चन पूछा जाएगा ऐसी संभावना कम है। प्रीलिम्स में तो सीधा क्वेश्चन यहीं से आ जाएगा कि निष्ठा क्या है या फिर किसका है, ऐसा कुछ। फिर भी देख लेते हैं इसमें कुछ इंपॉर्टेंट क्या हो सकता है। जो ये फैक्ट है हम इसको मेंस के आंसर राइटिंग में यूज कर सकते हैं कि 4.2 मिलियन शिक्षकों की क्षमता का निर्माण किया जा रहा है। और एक ये भी दसवां भी है, दस नहीं है वैसे ये नौ है, तो ये जो तीसरा था वो ऐसे ही छप गया है। तो केंद्रीय गतिविधि आधारित प्रशिक्षण मॉड्यूल, इसके अलावा भी कुछ इम्पोर्टेंट ये हो सकता है। दूसरा, आनंदमय एवं अनुभवजनिक तरीके से सीखने को बढ़ावा देना। तो ये थे आज की डिस्कशंस, ये थे आज के क्वेश्चंस। Thank you.